नमस्कार, Bihar Pe Charcha Abhishek Tiwary जी के साथ। अभिषेक जी, ये सबसे इस सप्ताह की जो सबसे बड़ी खबर बिहार के संदर्भ में है वो तो जो पूर्व MP हैं Prabhunath Singh, उनको जो उम्र कैद की सजा हुई है, मुझे लग रहा है कि सबसे बड़ी घटना तो बिहार के मद्देनजर वही है। इसके बारे में तो आप जानते होंगे, जरा डिटेल से बताइए क्या मामला था और किन हालात में ये सब कुछ घटनाक्रम हुआ, कितना समय लगा इसमें, सब बताइए जरा।
उन्नीस सौ पंचानवे की बात है सर, उस वक्त मैं <coughs> बारह तेरह साल का हुआ करता था, तो पिताजी और चाचा लोग राजनीतिक चर्चाएं करते थे कि बाप रे बाप देखा कतना बड़का गुंडई हो गई, बाकी खाली वोट ना दिला के चलते मार दिला। हिंदी में इसको एक्सप्लेन करता हूँ कि देखिए डेमोक्रेसी में क्या दिन आ गया कि सिर्फ वोट नहीं दिया इसलिए उसको मरवा दिया गया।
हम्म,
अब किसको मरवा दिया गया, कौन बच गया? और सर ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, लोगों को न्यायपालिका पे जो कभी-कभी भरोसा उठता है ना वो बन जाएगा। ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। मैं आपके दर्शकों के थो-, आगे थोड़ा सा बताऊं कि आज जितनी अखबारें हो बिहार का, उसकी फ्रंट पेज की खबर है राजनीतिक, इतनी रूप से ये मजबूत और बड़ी news है।
हम्म,
तो जो दो अपराधी थे इस पूरे इसमें, Prabhunath Singh ने जिनको, अ, अ, दो अपराधी कह रहा हूं, जो दो लोग थे जिनको मरवाया गया था, ये दोनों सर यादव हैं, दरोगा राय, राजेंद्र राय।
हम्म, हम्म,
हालांकि राजेंद्र राय और दरोगा राय की माता श्री को भी, मैं अखबार एक मिनट रख लूं, थोड़ा सा कंफर्ट जोन में आ जाऊंगा।
हम्म,
तो राजेंद्र राय और गोपाल राय की, अ, माता श्री को भी गोली लगी थी, लेकिन मरे ये दोनों। अच्छा, ये दोनों यादव थे। उन, इनका राजनीतिक, अ, इतिहास जो है वो बड़ा है कि जनता दल से रहे, फिर 99 से 2009 तक ये पहले समता पार्टी रही, फिर जदयू में रहे और दोनों से सांसद बने। आखिरी बार आरजेडी से महाराजगंज से ये सांसद रहे 2013 के बाई इलेक्शन में। अब मैं आप बताता हूं सर, पटना के हाईकोर्ट ने इनको बरी कर दिया था, निचली जिला अदालत ने भी इस दोहरी हत्याकांड से बरी कर दिया। देखिए राजनीतिक रसूख किसको कहते हैं, किंतु फिर भी, अ, परिवार वालों ने हार नहीं माना और अंतिम तक गए, सुप्रीम कोर्ट तक। और अंततोगत्वा कल, अ, जो जज हैं उनका बयान सुनने लायक है सर। उन्होंने कहा कि ये अक्षम्य होगा अगर मैं इनको छोड़ दूं, ये अक्षम्य अपराध है, डेमोक्रेसी की हत्या है ये, क्योंकि डेमोक्रेसी में वोट देने का अधिकार ही स्वतंत्र है, ये स्वतंत्रता पे देश के प्रहार है। आपकी उम्र कितनी है? तो ये वर्चुअली जुड़े हुए थे। अच्छा, ये वर्चुअली क्यों जुड़े हुए थे मैं बता दूं, हजारीबाग जेल में क्यों है इस हत्या, ये जो वोटिंग हुई थी ना, वहां ये चुनाव हारे थे और चुनाव हार करके जो जीते थे वो एमएलए थे अशोक, अशोक सिंह को इन्होंने गोली मरवा दी
ये मशरक, मशरक विधानसभा सीट की बात है शायद।
मश, मश, मशरक विधानसभा से, वहीं से निर्दलीय पहली बार ये जीते भी थे, तो वहां से हारे।
हम्म।
अब देखिए क्या है कि 90 दिनों के भीतर उनको भी मरवा दिया गया, विधायक को सर। तो अपने आप में अगर
ये सेम, ये सेम, सेम जैसे यूपी में आ, अतीक अहमद वाला और ये मामला था राजू पाल वाला, सेम वही मामला है।
अतीक एग्जैक्टली, तो ये उससे कम खतरनाक मामला नहीं है। डेमोक्रेसी की हत्या, अब क्या इससे बड़ी चीज क्या होगी। खैर वर्चुअली उपस्थित हुए थे, जज साहब ने पूछा कि आपकी उम्र कितनी है, तो इन्होंने कहा कि 69। अभिषेक मनु सिंघवी रिप्रेजेंट कर रहे थे, उन्होंने बोला माय लॉर्डशिप थोड़ा मर्सी दिया जाए। उन्होंने बोला इससे ज्यादा मैं मर्सी क्या दे दूं, मेरे पास दो ही ऑप्शन है, इस आदमी को या तो मैं फांसी दे दूं जो कि सबसे उचित रहेगा, या मैं उम्र कैद दे दूं। अब ये देखिए इतना कठोर सजा सुप्रीम कोर्ट से मिला है, फिर भी बेशर्म लोग जब वहां पे डेमोक्रेसी बचाओ आंदोलन के लिए मुंबई में ड्रामा कर रहे हैं, ये इस देश के मतलब फेडरल स्ट्रक्चर पे सर प्रहार है। बड़ी बेशर्मी के साथ जो है सब मिलकर के खड़े हुए। वो फिल्म थी कोई जिसमें सारे विपक्षी ऐसे करके हाथ खड़े हो गए थे, तो अनिल कपूर की कोई फिल्म थी, तो उसने कहा कि अब तो ईडी को भी पीछे लगा दिया है। मुझे वो फिल्म की कहानी बड़ी सच्ची इसलिए लगती है क्योंकि दूसरी खबर भी सर बिहार में छपी हुई है, वो भी फ्रंट पेज की news है सभी अखबारों में। चारा घोटाला के 35 अभियुक्तों को 4-4 साल का कारावास। ये दूसरी खबर और इंटरेस्टिंग है क्योंकि वहां पे एक आदमी है जिसको इसी देश के न्यायपालिका के द्वारा चारा घोटाला, चारा चुराने का अपराधी पाया गया और उसको कानून सम्मत संविधान के हिसाब से सजा मिली सर। जी।
लेकिन ये जो Prabhunath Singh वाला मामला है, इसके थोड़ी सी मुझे राजनीतिक बैकग्राउंड बताइए कि इसका राजनीति से, जैसे कि ये निचली अदालतों से भी बचते रहे, वो क्या रहा है, किस किस क्या चीजें चली, घटनाक्रम कैसे चला, कितना पीरियड चला इसमें और किस तरीके से इन चीजों को आ, मेरे ख्याल में जरूर जो तथ्य है वो छुपाए गए होंगे या तो फिर गवाही बदली गई होगी। आखिरकार इसमें केस में इतना डिले हुआ कैसे?
देखिए, ये पूरी तरह से जो राजनीतिक रसूख कहते हैं ना, उसका मामला है। ये जो मशरक से जीते थे चुनाव, उसके बाद ये ज्वाइन हुए 97 में समता पार्टी में, जनता दल
हम्म। नहीं, इन्होंने अपनी अपनी पॉलिटिक्स शुरू कहाँ से की थी, कहाँ से शुरुआत?
जनता दल निर्दलीय रहे और उसके इमीडिएट बाद 1989 में ही ये जनता दल चले गए।
वीपी सिंह की वो जो दल बनी उसमें।
जनता, हाँ, वो जनता दल जो, लेकिन बिहार की जनता दल मानी जाती है लालू नीतीश का जोड़ी जो शुरू हुआ था।
हम्म। हम्म।
नीतीश कुमार टेक्निकली 94 में जनता दल से अलग हुए, जब वो मुख्यमंत्री दोबारा भी नहीं चुने गए उस पार्टी से, और उसके बाद वो समता पार्टी में चले गए 1998 में। तब तक ये हत्याओं का, दोनों हत्याओं का मामला जनता दल, ये लालू यादव के बहुत करीबी माने जाते हैं और नीतीश के धुर आलोचक। नीतीश कुमार के इतने बड़े आलोचक माने जाते हैं कि नीतीश कुमार को इन्होंने मतलब सिर्फ मां बहन की गाली नहीं दी है, बाकी वो हर काम किया है। किंतु अब देखिए किस प्रकार से खेल होता है। जिला अदालत में सर मुख्य गवाह नहीं पहुंचता जब पहली बार जिला अदालत की बात हुई, और उस बिना पे जिला अदालत इनको बेनिफिट ऑफ डाउट दे करके, क्योंकि इस प्रकार के अपराध में हमेशा बेनिफिट ऑफ डाउट कहा जाता है, बेनिफिट ऑफ डाउट में जिला अदालत इनको बरी कर देती है। ये बेचारे पटना हाई कोर्ट जाते हैं परिवार वाले। एक अहम सदस्य जो उस वक्त वहां पे मौजूद था घटनाक्रम को देखने के लिए, वो पटना हाई कोर्ट भी नहीं पहुंचता, किंतु सुप्रीम कोर्ट पहुंचता है सर, और सारी गवाही होती है सुप्रीम कोर्ट में, केस चलता है सर। और ये राजनीतिक घटनाक्रम उत्तर बिहार के लिए क्यों महत्वपूर्ण है? इस केस को Prabhunath Singh ने ही सोचा कि हाई कोर्ट और जिला से मिल गई है तो सुप्रीम कोर्ट से भी हो ही जाएगा मेरा काम। और फिर मैं चुनाव लड़ने के लिए जैसे आ, आनंद जो है, आनंद मोहन, उनको मिल गई है तो हमें भी मिल जाएगा। और फिर राज्य के सोची समझी साजिश थी। Prabhunath Singh और आनंद मोहन जैसे लोग अगर राजद में ज्वाइन होते तो निश्चित रूप से कि उनको एक बड़ा राजपूत वोट मिलता हुआ दिखता, लेकिन ऐसा हो ना पाया। नियति को शायद ये मंजूर नहीं था, प्रभु को ये मंजूर।
मुझे लगता है कि इसमें नीतीश कुमार का भी रोल रहा होगा। जब नीतीश कुमार के आलोचक हैं, अब नीतीश कुमार की सरकार है काफी लंबे समय से, तो चीजें मैनेज करना आसान होता है, क्योंकि जो ट्रायल चलता है उसमें जो सबूत होते हैं, खास तौर से पुलिस की तरफ से जो इसमें इंक्वायरी होती है, वो भी सब चीजें बदल जाती हैं जिस तरह से राजनीतिक लीडरशिप आपकी चाहती है उस तरह से चीजें भी बदलने लगती है। ये भी इसका एक मुख्य कारण रहा होगा।
इसका मुख्य कारण ये है सर कि 2010 में जब ये जन जेडीयू से पूरी तरह से अलग हो गए थे <clears throat> 2009 के बाद, तो 2010 में इस केस को अगर आप देखेंगे तो इस केस को आगे बढ़ाने में नीतीश कुमार का बहुत बड़ा रोल है। राजनीति के साइलेंट किलर माने जाते हैं नीतीश कुमार, और आपको कब यहाँ से आपकी गर्दन अलग कर देंगे राजनीतिक रूप से मैं कह रहा हूं, आपको पता नहीं चलेगा। इस मामले में तो पप्पू यादव खुद बेहतर जानते हैं इस चीज को, और पप्पू यादव ही क्या, बहुत बड़ा, बहुत बहुत सारे लोग बेहतर जानते हैं, आरजेडी वाले भी जानते हैं, लेकिन उन्हें समझ में नहीं आ रहा। आज जो आरजेडी जिस पूरे job land for job scam में फंसी हुई है, वो भी नीतीश कुमार के ललन सिंह की ही then है। सारा एक्सपोज, सारा प्रेस कॉन्फ्रेंस लोग उठा लें तो पता चलेगा कि कौन फंसाया है, कौन क्या किया है। जी।
वो तो बिल्कुल बात सही है। खैर वो तो सब नीतीश और इनका ही सबका उठाया हुआ मामला है और वहां जाके मुंबई में सब लोग साथ में बैठ रहे हैं। हालांकि मैंने इस दौरान पिछले कुछ समय से ये चीजें नोटिस की हैं, लालू और नीतीश के बीच में मैंने कभी कोई बातचीत होती हुई नहीं देखी और ना ही मैंने पब्लिक मंच पे लालू प्रसाद यादव को नीतीश कुमार के बारे में कोई पॉजिटिव बात कहते हुए सुना है।
हम्म।
राहुल गांधी के बारे में उन्होंने पटना में भी बोल दिया था, कल वाली जो मीटिंग हुई है मुंबई में उसमें भी बोला है उन्होंने राहुल गांधी को कि हम आपके साथ हैं। तो मुझे लगता है कि नीतीश कुमार और लालू की कोई ट्यूनिंग उस तरह की मुझे नजर नहीं आ रही है जिस तरह की भी है। हालांकि लालू प्रसाद यादव ने कहा कि हम अपनी सीटें भी छोड़ने के लिए तैयार है, जहां तक चाहेंगे हम लोग समझौता करेंगे, जितना चाहेंगे हम एडजस्ट करेंगे, ये बातें कही हैं। और लालू प्रसाद यादव के पास लोकसभा में एडजस्ट करने के लिए है भी कुछ नहीं, जिसके पास शून्य सीटें हैं वो क्या एडजस्ट करेगा। उन्हें तो एक भी सीट मिलेगी, दो भी मिलेंगी तो वो भी उनके लिए प्लस ही है जो भी है। लालू प्रसाद यादव का जो अब फिलहाल वहां की राजनीति में दखल है उसे आप कि, किस तरीके से देखते हैं? वो वो क्या उनके मन में क्या चल रहा है? क्या सिर्फ यही कि तेजस्वी यादव को मैं अपना वो सौंप कर बस बैठ जाऊं घर पर अपने, क्या उनका सोच है?
नहीं, देखिए, अगर देखिए आपकी जो कहते हैं ना बारीक नजर कहनी पड़ेगी, पहली बार मैं लालू प्रसाद यादव को विवश राजनेता के तौर पे देखा। विवशता है, विडंबना है ये कि लालू यादव जो दिखाना चाहते हैं वो बिहार की राजनीति में उनकी चल नहीं रही है। लेफ्ट आठ सीटें मांग रहा है, अब लोकसभा में लेफ्ट आठ पे लड़ेगा तो कांग्रेस लड़ेगी सर दस पे, और चालीस लोकसभा सीटें। और अगर आप लेफ्ट को निकाल देंगे तो इस गठबंधन में कुछ खास बचेगा नहीं, फिर स्थिति और भयावह हो जाएगी। खैर मैं मुद्दे पे आता हूं।
लालू प्रसाद यादव का इस वक्त एक ही ध्येय है कि किसी तरह ये गठबंधन कंटिन्यू रहे, क्योंकि अगर ये गठबंधन कंटिन्यू नहीं रहेगा तो लैंड फॉर जॉब स्कैम मामले में जब ये लोग अंदर जाना शुरू करेंगे तो कोई राजनीतिक पृष्ठभूमि नहीं रहेगी, सत्ता से दूर है, तो बचना और बचाना और मुश्किल हो जाएगा। कांग्रेस कहां से हेल्प करेगी, वो तो खुद ही बाहर है। इसलिए नीतीश कुमार की चल रही है और क्या खूब चल रही है। दूसरी बात, नीतीश कुमार क्यों असहज है? नीतीश कुमार के लिए भी ये गठबंधन जो है विन विन नहीं है। और मैं बताऊं, वन नेशन वन इलेक्शन के सबसे प्रबल समर्थक में से एक नीतीश कुमार रहे हैं, बात भले बदल जाए। और अभी अलायंस नहीं, लेकिन 2014 के बाद, दो हज़ार, सॉरी, 2024 के चुनाव के बाद ये जब समीकरण बदलेंगे सर, बिहार में राजनीतिक भूकंप आएगा सर। क्योंकि मुझे लगता है कि 2024 से पहले जदयू में एक बहुत बड़े लेवल की टूट ऑलरेडी है, बस वो शायद Amit Shah या फिर BJP के टॉप कमांडेंट से ग्रीन सिग्नल का वेट हो रहा है कि कब टूटना है। सर आप बता दीजिए, आप हमारा सांसद का लोकसभा का सीट कंफर्म कर दीजिए, हम लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे। सिवान है, गोपालगंज है, मोतिहारी है, जहानाबाद फंसा हुआ है, इसके अलावा सर सासाराम फंसा हुआ है, काराकाट फंसा हुआ है, बहुत सारी विधानसभा। हद तो ये है सर, मैं आपको ब्रेकिंग news दूं कि किशनगंज लोकसभा पे कमिटमेंट किया था लालू प्रसाद यादव ने, यादव ने कि जदयू आप, आप लड़िएगा, लेकिन वहां पे जो सिटिंग लोकसभा का एकमात्र गठबंधन को मिला था वो कांग्रेस के हैं सर।
हम्म।
कांग्रेस अगर वो भी सीट छोड़ देगी, और उस पे से भी एक खतरनाक बयान प्रशांत किशोर का कि जदयू चार से अधिक लोकसभा नहीं जीतेगी, ये जैसे ही सांसदों के बीच मैसेज गया, देखिए लोग गाली दे, आलोचना करे पीके की, लेकिन प्रशांत किशोर के बारे में ये तो सब कहते हैं कि उसका ग्राउंड वर्क, उसका फ्रेम वर्क बड़ा परफेक्ट है इलेक्शन को लेकर के। तो उसने जैसे कहा कि
फैक्चुअल चीजें, प्रशांत किशोर की बात होती है वो फैक्चुअल होती है, बिल्कुल सही बात है।
तो, तो जब उसने कह दिया कि चार से अधिक लोकसभा सीटें नहीं जीतेगी और सोलह उनके सांसद हैं, आप कल्पना कीजिए सर किस प्रकार का अंदर में कश्मकश चल रहा है। रोज कोई जो सांसद है गोपालगंज के हैं, वो रोज Amit Shah का दरवाजा नॉक कर रहे हैं कि सर कंफर्म हो जाता तो हम आज छोड़ देते, लेकिन किसी ने रोक रखा है, एक बड़ी टूट किसी ने रोक रखा है। एक इस सेगमेंट का नहीं, शायद अगले हफ्ते का हम लोग चर्चा का विशेष रखेंगे। सितंबर के अंतिम में पूरा ये जो नालंदा है, राजगीर है, इस एरिए में आरसीपी सिंह की एक बड़ी यात्रा, और ऑफ कोर्स वो BJP में है तो BJP ही स्पॉन्सर करिए, लेकिन नीतीश कुमार के एरिया में एक बड़ी यात्राएं हो रही है और उनको कुर्मी का लीडर बताने का प्रयास होने वाला है। ये एक बड़ा डेंट का शुरुआत है सर। देखिए BJP के पास मशीनरी है, BJP के पास इकोनॉ पैसे हैं, इकोनॉमिकली साउंड पार्टी है, इसमें कोई संदेह नहीं है। और BJP के पास, हम भले IT cell की आलोचना करें पर फिर भी कुछ तो है, और जदयू और राजद से बेहतर है, इसमें कोई संदेह नहीं है।
तो जो प्लान है, जिस प्रकार से वो आरसीपी सिंह को प्रयोग करना चाहते अंतिम क्षणों में कि ये कुर्मी विरोधी है, लौकुश समीकरण विरोधी है, अब उस पे से भी तुर्रम ये है कि सर बिहार में एक बड़ी खबर बता दूं कि छठ की छुट्टी खत्म कर दी गई है, शिक्षकों की रक्षाबंधन की खत्म कर दी गई थी, और यहाँ पे छोटी छोटी जो इस्लामिक छुट्टियां हैं उनको मंजूरी दी, दी हुई है। तो ये एक बड़ा, और ये इस वक्त मैं बता दूं शिक्षा विभाग के सचिव के के पाठक है, के के पाठक ही शिक्षा मंत्रालय को चला रहे हैं, क्योंकि मंत्री जी जो हैं वो कहीं और बैठे हुए हैं, उनसे बिल्कुल संवाद नहीं है। और के के पाठक को डायरेक्टली नीतीश कुमार का सपोर्ट है, राजद का मंत्री चला रहा है जो है वो सचिव शिक्षा विभाग का, और चलवा रहे हैं नीतीश कुमार। तो और उनका एकमात्र लक्ष्य है कि ये चंद्रशेखर किसी प्रकार से इस्तीफा दे दे। तो सब कुछ जो इंडिया के मंच पे सही नजर आता है, अगर आप डिटेलिंग में जाएंगे, अंदर घुसेंगे बिहार की राजनीति में, तो बिल्कुल सही नहीं है, कुछ भी सही नहीं है। मुझे तो लगता है कि ये दो
तो बता दें कि बता दें कि शिक्षक भर्ती होने वाली है दोबारा बिहार में एक बार फिर, खबरें हैं इस तरह।
इसकी इस, इसकी कहानी है सर कि देखिए शिक्षक भर्ती होने वाली है, इसमें कोई संदेह नहीं है, फॉर्म निकले, एग्जाम हुए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सर जो बीएड के लोग हैं जिन्होंने सीटेट पास किया वो प्राइमरी के फॉर्म नहीं भर सकते। इन्होंने भरवा के एग्जामिनेशन ले लिए, पूरे देश से लोग आए, इसी वजह से ये भीड़ बहुत अधिक थी। किंतु रिजल्ट आपको उनको देना है जो डीएलएड पास किए। इसका एक बिहार में अलग विद्रोह चल रहा है। बिहार के शिक्षक इस वक्त महागठबंधन विरोधी हैं और बिहार में सर बहुत अधिक शिक्षक हैं, उनके परिवार हैं, और मुझे लगता है कि एक बड़ा शिक्षक का जो नाराजगी है, फैक्टर है, ये बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है अगेंस्ट दिस अलायंस इन 2024।
शिक्षकों की भूमिका मैं बताऊं आपको अभिषेक जी, शिक्षकों की भूमिका हर प्रदेश में बड़ी महत्वपूर्ण रहती है।
जी
शिक्षकों का जो पूरा परिवार है, उनके रिश्तेदार है, वो सब उसी तरीके से चलते हैं। और हर राज्य में आपको पता है लाखों की संख्या में शिक्षक होते हैं, वो प्राइवेट स्कूल्स में हो, सरकारी में हो।
बिल्कुल,
सरकारी में ही तीन लेयर होती हैं, प्राइमरी, जूनियर और फिर उसके बाद डिग्री कॉलेज, ये सब चीजें आ जाती हैं। तो इन इन सब लोगों की कई और चीजों में भी बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका है। मतदाता सूचियों का पुनरीक्षण का जो काम होता है सारे टीचर्स करते हैं, जिसका चाहे वोट, जिसका जिसका चाहे वोट काट दें, जिसका मर्जी चाहे रोड वोट रख दें।
मैं, मैं आने वाला था सर,
बताता हूं मैं आपको, हकीकत बात है ये।
मैं वही आने वाला था कि, कि कहीं ऐसा ना हो,
और जब जिसके तरफ, जिसके जिसके खिलाफ ये चले जाते हैं ना, ये मतदान के समय इनकी ड्यूटी लगती है, काउंटिंग में इनकी ड्यूटी लगती है, कहाँ इनकी ड्यूटी नहीं लगती बताइए तो आप।
जी
शिक्षक तो हर जगह।
मैं वही कह रहा था सर कि कहीं ऐसा ना हो कि ये जो माई वाईफाई हवाई हवाई समीकरण लेकर के बैठे हुए हैं, शिक्षकों को सब पता है कौन किसका कहाँ का वोटर है।
हम्म।
पता चला कि 10% 5% अगर वोट इधर उधर नाम कट गए तो फिर आप बच नहीं पाएंगे और आपको कोई बचाने वाला नहीं रहेगा। तो मुझे तो लग रहा है कि के के पाठक व्यक्तिगत रूप से लालू प्रसाद यादव एंड कंपनी से बदला लेने के लिए, बर्बाद करने के लिए खड़ा हुआ है क्या? क्योंकि जो उसके फैसले हैं, मैं बता रहा हूं सर क्या क्या फैसले हुए शिक्षा विभाग में, थोड़ा इस पे जानना जरूरी है। अब शिक्षकों को सुबह नौ बजे आना, देखिए शिक्षकों की आदत रही है कि नौ तीस भी आते हैं, नौ पैंतीस भी, नौ बजे आ जाना है। बायोमेट्रिक से लॉगिन करने के बाद तीन बार फोटोग्राफ भेजने की आप पूरे समय तक रहे हैं कि नहीं। ये उत्तर प्रदेश की रिपीट हुई है, किंतु इसमें जो प्रॉब्लम आई है उत्तर प्रदेश और इसमें, वो सर इसको इंप्लीमेंट करने में क्या है कि एक शिक्षक को छुट्टी लेने के लिए तरह तरह की परेशानियां यहाँ पे हो रही है, क्योंकि क्लैश चल रहा है जो शिक्षा विभाग के मुख्य सचिव और शिक्षा मंत्री के बीच में। ये बहुत बड़ा ओपनली बिहार में सब कुछ सामने आ गया है। इसी वजह से जो एंटी इनकम्बेंसी है वो ह्यूज है। और अभी जो छुट्टियों को लेकर के सर बिहार का सबसे बड़ा फेस्टिवल है छठ सर, और अगर छठ में आपने शिक्षकों को कहा कि भाई छुट्टी नहीं मिलेगी तो ये अपराध की श्रेणी में आएगा सर।
हम्म।
ईद, बकरीद, दुर्गा पूजा, दीपावली, ये सब कुछ नहीं माना जाता बिहार।
तो शिक्षकों शिक्षकों को छुट्टी क्यों नहीं दे रहे? क्या जातीय जनगणना करवा रहे हैं उनसे? कहीं कुछ क्या क्या करना है?
शिक्षक
कोई स्कूल खुलेगा उस दिन, क्यों छुट्टी नहीं दी जा
इस, इस, इस स्कूल में ही है, स्कूल जाना है आपको। ये मैंने कहा ना कि सर विनाश काले विपरीत बुद्धि, इस प्रकार की चीजें आ जाती है आपके मन के अंदर। वो होने दीजिए, जो हो रहा है मुझे लग रहा है कि ठीक ही हो रहा है, महादेव की कृपा से वो सब इसका परिणाम जो है इनको लोकसभा में बहुत जबरदस्त मिलेगा। और मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है, अब जितना ग्राउंड को बिहार में विजिट कर रहा हूं, अप्रत्याशित रिजल्ट आएंगे लोकसभा में, अप्रत्याशित।
तो ये भी ये भी सुनने में आ रहा है पुलिस वाले भी नाराज हैं।
मुझे लग रहा है कि
पुलिस वालों के बताया जाता है कि प्रमोशन कर दिया क्या, सैलरी वैलरी बढ़ी नहीं है। <laughs> इस तरह की भी खबरें आई है।
हाँ, हाँ, प्रमोशन, क्योंकि पैसे नहीं है सर, बिहार सरकार के पास कहां से पैसे आएंगे।
<laughs>
देखिए आपके सोर्स का रेवेन्यू का जो सबसे बड़ा मॉडल था वो तो आपने बैन करके रखा है। शराब को लोग रेवेन्यू के तौर पे भी देखते हैं और बहुत ज्यादा रेवेन्यू होता है। लेकिन जो बड़ी चीज इसमें यह है सर, बिहार को लेकर के प्रशांत किशोर ने ये तो कहा था कि जदयू चार सीट पे जीतेगी, लेकिन उन्होंने ये भी तो कहा था कि एनडीओ NDA 28 से कम सीट नहीं जीतेगी। इसके भी तो राजनीतिक मतलब है सर।
हम्म।
अब वो 28 से कम नहीं जीतेगी तो 28 हो सकता है, 29 हो सकता है, 30 हो सकता हो सकता है, 31 32 कहां होगा पता नहीं, लेकिन उन्होंने मिनिमम जो प्रोजेक्शन दिया था वो लोकसभा के दो ऑलरेडी अलग अलग पोल आए हैं उसमें भी, हालांकि एक तीसरा पोल भी आया जिसमें NDA को शायद 12-15 सीटें ही दी है। लेकिन अब अगर हम देखें थ्री वर्सेस वन चल रहा है और राजनीतिक रूप से सर अगर लेफ्ट मांग रही है आठ सीटें और आपने नहीं दी तब तो मुसीबत हो जाएगा सर। और अगर आपने आठ उसी को दे दी तो कांग्रेस आठ पे लड़के तो छोटी पार्टी है नहीं, वो तो कहेगी दस पे लड़ेंगे। अब सोचिए सर, तो क्या नीतीश कुमार और आरजेडी की पार्टी फिर बारह बारह सीटों पे लड़ेगी?
इनफैक्ट ग्यारह ग्यारह सीटों पे लड़ेगी। या फिर
ऐसे ही करना ऐसे ही करना पड़ेगा। कल तो लालू प्रसाद यादव ने जिस तरह से इंडिया अलायंस की बैठक में कहा है, उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि हम तो एडजस्ट करने के लिए तैयार हैं। मुझे लगता है कि लालू प्रसाद यादव तो एडजस्ट कर लेंगे, नीतीश कुमार अगर ज्यादा एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे तो इनके सांसद छोड़ के भाग जाएंगे। मुझे तो यही नजर आ रहा है फिलहाल।
नहीं नहीं, ये कितना एडजस्ट करेंगे नीतीश कुमार? सत्रह तो इनके इनको सीट मिला था बिहार से, कितना एडजस्ट करेंगे? वो जो एक तो चार ही जीतने वाले हैं, तो सब जो जीते हुए सांसद हैं वो भी तो असेस कर रहे होंगे वो अपने लोकसभा में कि मूड किस तरफ है, BJP की तरफ है या जदयू की तरफ या आरजेडी की तरफ।
हाँ, वही तो, वही वही बात तो मैंने कही कि जो अगर ये ज्यादा एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे तो इनके सांसद भाग जाएंगे छोड़ के। फिर तो स्थिति यही होगी, दूसरी पार्टियों से तलाशेंगे, चाहे वो BJP हो या कोई और छोटा मोटा दल हो, किसी भी तरीके से एडजस्ट करने की।
हाँ,
वैसे मैंने कुछ खबरें ऐसी भी बिहार के बारे में कड़ी पढ़ी हैं अभी कि बिहार के में जो है BJP ने अपना सीट शेयरिंग का फॉर्मूला बिल्कुल स्पष्ट कर लिया है, क्लियर हो गया है क्या सब?
वो तो वो तो देखिए इनडायरेक्टली तो मेरी चिराग पासवान से ऑफ कैमरा वो बात हो ही गई है, और मैंने आपके दर्शकों को मुझे लगता है कि उससे पहले भी मैंने ऑलमोस्ट बता दिया था कि
हमने जिक्र किया था उस पर थोड़ा सा फॉर्मूले पे। हाँ हम्म।
कि ये जो सीट शेयरिंग का फॉर्मूला है BJP की तरफ से कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। मांझी वन सीट पे खुश हैं, उनको मिल रही है भाई लोकसभा की सीट मिल रही है, वो जानते हैं कि अगर मुझे मिलती है BJP NDA से तो मैं विनिंग पोजीशन पे रहूंगा, ऐसी कोई बात नहीं। दूसरी बात, चिराग पासवान भी फाइव प्लस वन पे खुशी खुश हैं, उनको भी कोई दिक्कत नहीं है। अब चूंकि फाइव प्लस वन में क्या होगा ना कि उनको ये कह दिया जाएगा आप मत लड़ो, कोई बात नहीं चाचा आपके हाजीपुर से लड़ लेंगे, क्या दिक्कत है, आपको मैं डायरेक्ट राज्यसभा से बुला रहा हूं, मंत्री बना देंगे। और चिराग पासवान और प्राइम मिनिस्टर की इस वक्त जो ट्यूनिंग है, करीबी जिस प्रकार से वो आते हैं तो सबको ये करके चिराग पासवान,
चिराग चिराग की और Modi जी की ट्यूनिंग कभी खराब हुई नहीं थी, ये बात तो सही है।
हाँ कभी भी नहीं हुए, वो एक अलग तरह की ट्यूनिंग जो दिख रही है वो भरोसा पैदा करता है।
हम्म।
एक बड़ा अपडेट छूट गया आपके दर्शकों को दूं, तीन दिन पहले यहीं ऑडिटोरियम में चिराग पासवान अपने सभी कार्यकर्ताओं से मिले हैं और एक बड़ा वो पूरा ऑडिटोरियम था, पूरा भर गया था, पूरे बिहार से उनके कार्यकर्ता आए थे और कुछ संकल्प लिए कि बिहार फर्स्ट, बिहारी फर्स्ट बनाना है, 2024 में 40 की 40 सीटों पे हमें सभी अलायंस को जिताना है। एक प्रश्न उनके सामने पूछ दिया गया था कि आपके चाचा जो है वो नाराज हैं, ये कहते हैं, तो उन्होंने उन्होंने बड़ा अच्छा डिप्लोमेटिक उत्तर दिया कि वो मेरे चाचा है, वो मुझे थप्पड़ मारे, कुछ भी करे, ये मेरा पारिवारिक मामला है और उनको वो अधिकार है, वो क्योंकि मेरे बड़े हैं, चाचा है, वो मुझे थप्पड़ भी मार देंगे तो भी चिराग पासवान कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि हमारी संस्कृति संस्कार का वो हिस्सा ही नहीं है, वो चाचा उनको अधिकार है। तो ये चीजें, उसके अलावा कार्यकर्ताओं से ये कहना कि जदयू और राजद के जंगा, जंगल राज को उखाड़ फेंकना, और ये पूरे दोनों हाथ से उसके मेरे पास वीडियो क्लिप्स हैं, आप कहिएगा तो मैं व्हाट्सएप पे अलग से भेज दूंगा, लेकिन वो दो दो चार चार पांच पांच मिनट के हैं, वो अलग है, वो पूरा तीस मिनट हो जाएगा। तो पूरा वो जो रहा है चिराग पासवान और जो जोश दिख रहा है इनके कार्यकर्ताओं में, वो बहुत जबरदस्त। इनको सेंस हो रहा है कि अब Chirag Paswan beyond the caste, beyond the religion कुछ बन रहे हैं, बहुत तेजी से यूथ में पॉपुलर हो रहे हैं और ये सेंस इटसेल्फ अपने आप में जदयू के लिए और राजद के लिए डेंजरस साइन है सर।
तो क्या सीट शेयरिंग फाइनली क्या रही? उपेंद्र कुशवाहा भी बता रहे थे कि NDA को सबसे ज्यादा सीटें मिलने वाली हैं, उनका बयान भी आने लगा है।
जी जी, जी, इस, इसलिए क्यों
क्या हुआ अभी, मतलब फिलहाल, अभी फिलहाल मोटा मोटा क्या लग रहा है NDA में क्या फार्मूला रहेगा सीट शेयरिंग का?
सर फाइव लोकसभा की सीटें चिराग पासवान को, प्रिंस को और चाचा को एक एक मिल जाएंगी, और अगर
हम्म। एक, एक मांझी को छह तो सीटें ये हो गई। हम्म।
छह हो गई, तीन उनको मिल जाएंगी, और दो हाँ दो सीटें जैसे एक सूरजभान सिंह के भाई को हो रहे कि BJP पे दे देंगे, या फिर अगर वो नहीं माने और कहे कि हम नहीं, हम LJP पुराने वाले LJP से ही लड़ेंगे, तो जो भी होगा तो वो वहां पहुंच जाएगा।
कुशवाहा को। हम्म।
इस प्रकार से जो NDA है वो लगभग अपने BJP प्लान में है कि मैं 28 पे लड़ूंगा, बाकी 12 बांट दूंगा, कोई दिक्कत नहीं।
हम्म।
और जो सबसे बड़ी बात कि जैसे कि सीमांचल की भी कुछ सीटें हैं, वहां पे भी वो देने को तैयार हैं, कोई बात नहीं, ठीक है ले लो। तो जो फोकस्ड है वो BJP का बहुत क्लियर है और सीट शेयरिंग बहुत आसानी से इनके बीच हो गया, जो कि महागठबंधन के बीच इस वक्त मजबूरी देखते हुए भी इतना आसान नहीं है।
तो में BJP के पास क्या है, बिहार में BJP के पास जो है सौदा बहुत कुछ है, ग्राहक कम है, तो BJP के पास बांटने की संभावनाएं ज्यादा हैं, है ना, कि दुकान में सौदा बहुत है BJP के पास।
आसान इसलिए
BJP को तो, BJP के लिए तो अट्ठाईस भी बहुत है।
<laughs>
BJP तो अगर अट्ठाईस पे लड़ेगी बहुत है, पिछ-, पिछली बार के मुकाबले तो बहुत बेटर पोजीशन में रहेंगे, उनके ज्यादा फेयर चांस रहेंगे फिर भी।
बीके बी सत्रह पे सत
तो वही सीमांचल, सीमांचल, सीमांचल की सीटों को कैसे करते हैं BJP वाले, वो, वो कैसे करेंगे एडजस्ट वहां पे?
वही बात है कि सत्रह पे लड़े थे। देखिए इसमें कोई शक नहीं है कि पूर्णिया कटिहार BJP लड़ेगी, भागलपुर BJP लड़ेगी, अररिया BJP लड़ेगी,
हम्म। हम्म।
तो ये चार सीटें हो गई। बाकी दो सीटें किस, किशनगंज वो थोड़ा सा इनके लिए है ही नहीं, तो जो भी लड़ ले किशनगंज से इसको कोई मतलब नहीं है उस सीट का कुछ खास। अगर कोई नहीं लड़ेगा अलायंस तो देखते हैं BJP.
आखिरी, आखिरी सवाल, सम्राट चौधरी कह रहे हैं कि नीतीश चौ-, नीतीश कुमार की Modi जी से कुछ बात हुई है, मैंने उनका बयान पढ़ा है, किस बारे में कहा, किस सेंस में कहा उन्होंने?
इस बात देखिए, इस बात का इशारा इस बात का इशारा मैंने पहले ही किया कि वन इलेक्शन को लेकर के ये बहुत पॉजिटिव रहे हैं नीतीश कुमार शुरू से। ये रामनाथ कोविंद जी के साथ भी इनकी ट्यूनिंग बड़ी अच्छी रही है और शुरू से
बिहार वालों को तो बस केवल महिला आरक्षण से दिक्कत है, बाकी किसी से दिक्कत नहीं है। लालू को भी परेशानी है उसमें, तो नीतीश को भी परेशानी है, महिला आरक्षण नहीं मिलना चाहिए।
आ, देखिए, अब उसमें क्या है कि वो भी तो आपके पास कुछ स्ट्रोक हैं, तो Modi जी भी तो ठीक ठाक बैट्समैन माने जाते हैं, अपने पिच के खिलाड़ी हैं, तो वो भी तो 2024 तक कुछ करेंगे। और मुझे लगता है 2024 के पहले अगर महिला आरक्षण वाला कार्ड चलेंगे, जिसकी मुझे संभावना 99.99% लगती है कि करेंगे ही करेंगे, तब राजनीतिक भूचाल सिर्फ बिहार में नहीं आना सर, पूरे देश में ही एक आ जाना है, क्योंकि वो 50% की आबादी जो आजकल अब सिर्फ घरेलू नहीं है, वो अलग ढंग से इस चीज को देखेगी। और फिर तो फिर आप बैलेट बॉक्स में फिर ईवीएम हैक होने की सब जो है घटनाएं, हम लोग फिर मई में चर्चा करेंगे कि कैसे ईवीएम हैक हो गया बिहार में, और उत्तर प्रदेश में तो पहले से ही हैक है सर।
तो देखते हैं क्या चलती हैं चीजें।
जी
और फिलहाल तो मुझे इस, इन पूरे घटनाक्रम के बाद मैं हर बार आपसे पूछता भी हूँ ये सवाल कि अगले सप्ताह में क्या होगा, लेकिन मेरा एक सवाल, आज हम एक शख्स के बारे में आज चर्चा नहीं हम बिल्कुल भी कर पाए, तेजस्वी यादव के बारे में। तेजस्वी यादव जिसे लोग एकदम से बिहार का फ्यूचर और सब जितना भी लुटियंस मीडिया है दिल्ली का, वो बिहार का फ्यूचर देखने लगे थे, रवीश कुमार और ये सब लोग, तेजस्वी यादव, तेजस्वी यादव कहाँ पिछड़ जा रहे हैं, कहाँ पीछे रह जा रहे हैं, परिदृश्य में नजर ही नहीं आते हैं।
मैं इसका एक लाइन में उत्तर दूं सर,
चिराग का जिक्र हो रहा है, सम्राट चौधरी का जिक्र हो रहा है, नीतीश कुमार लालू भी जिक्र हो रहा है, लेकिन जब आरजेडी की बात कर रहे हैं लालू आ जा रहे हैं, तेजस्वी कहाँ रह जाते हैं?
मैं मैं इसका एक लाइन में उत्तर दूं, शिक्षा बहुत महत्वपूर्ण है। देखिए, अभी रिसेंटली उन्होंने इंटरव्यू में कहा, प्रेस मतलब प्रेस वार्ताओं से, पत्रकारों से बात करते हुए, अरे बिहार, इन लोगों को कुछ पता है बिहार का इंफ्रास्ट्रक्चर कितना अच्छा है, जीडीपी में बिहार नंबर वन है। जिनको पता ही नहीं है उनसे क्या बात करना है। अब मैं ये प्रश्न पूछता हूं कि जिस स्टेट के डिप्टी चीफ मिनिस्टर को ये पता नहीं है कि बिहार जीडीपी में नंबर वन नहीं है, इनफैक्ट नंबर वन छोड़िए, नंबर फिफ्टीन तक में नहीं है, नंबर फिफ्टीन छोड़िए, नंबर ट्वेंटी तक में नहीं है, आप क्या बात करते हैं? आपसे हम क्या बात करें आपके बारे में?
वो दरअसल वो पत्रकार भी ऐसे ही होते होंगे, वो काउंटर क्वेश्चन नहीं कर पाते। पत्रकारों को भी जानकारी का अभाव है कि यार नेता ने कह दिया, हो सकता है हो, उन्हें पता ही नहीं है कि जीडीपी में बिहार का नंबर कहाँ है, तो वो सवाल कर ही नहीं पाते।
नहीं सर, ये काउंट
हकीकत बात तो ये भी है।
नहीं नहीं सर, नहीं नहीं सर, पत्रकारों में तो अलग डर का माहौल है मनीष कश्यप के जाने के बाद। ये जितने डिजिटल पत्रकार हैं सर, ये अगर आ, आप देख लीजिए कितने पत्रकार हैं, उनका मैं नाम नहीं बोलूंगा, वो इस वक्त चरण वंदना कर रहे हैं आरजेडी की। क्या बात कर रहे हैं सर, मैं तो जानता हूं, मैं तो कन्हैया भेलारी जैसे पत्रकार को जानता हूं, मैं तो बोल सकता हूं, मैंने मुंह पे भी एक बार बोला है, अरे सर आप पहले पहले तहलका में काम करते थे और अब आप अपने खुद का एक पोर्टल खोल लिया। मैं जानता हूं रवीश के चैनल पे जो आप कहते हैं कि आपकी राजनीतिक दलाली कितनी चलती है, तो ये सारी बातें स्पष्ट है, मैं जानता हूं जी।
चलिए देखते हैं एक सप्ताह में क्या-क्या डेवलपमेंट होता है।
धन्यवाद,
आप हमारे साथ बने रहिए। नमस्कार, जय श्री राम।
धन्यवाद सर, जय श्री राम।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।